तो सुजुकी कंपनी ने इंडियन मार्केट में अपना एक्सेस 125 का एक ऑल न्यू मॉडल को लॉन्च कर दिया है। और इस न्यू मॉडल में आपको एक new dual tone colour setup देखने को मिल जाएगा, जो कि है metallic Sonoma red with pearl mirage white. तो ये न्यू कलर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाती है। और इस न्यू मॉडल में आपको क्या कुछ फीचर स्पेसिफिकेशन देखने को मिलती है, माइलेज क्या देखने को मिलती है, सारा कुछ आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। तो 2024 के अंदर आप भी अगर 125 सीसी का एक स्कूटर खरीदने की सोच रहे हो तो ये स्कूटर आपको पसंद आ सकती है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसी और नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, ताकि आपको हमारे ऐसी वीडियोस मिले सबसे पहले। तो सबसे पहले अगर हम लोग फ्रंट लुक की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू कलर कॉम्बिनेशन के साथ डुअल टोन सेटअप के साथ आपको देखने को मिलती है। फ्रंट में आपको यहाँ पे एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है और हेडलाइट के ऊपर आपको चौड़ी सी ऐसे क्रोम स्ट्रिप भी देखने को मिलती है, जो कि स्कूटर के लुक को काफी ज्यादा प्रीमियम बनाती है। जो मिरर से ये भी आपको क्रोम में देखने को मिलती है। इसके अलावा इसका जो फ्रंट एप्रन है यहाँ पे आप देख सकते हो सोनोमा रेड जो न्यू कलर है यहाँ पे दिया गया है। साथ ही आपको व्हाइट कलर के कॉम्बिनेशन के साथ देखने को मिल रही है। साथ ही आपको इस स्कूटर का फ्रंट में अब डीआरएल्स भी देखने को मिलती है, लेकिन इसका जो इंडिकेटर लाइट से ये आपको हेलोजन के अंदर देखने को मिलेगा। बाकी इसका जो फेंडर है ये आपको मेटल में देखने को मिलती है। तो ओवरऑल आप इसका फ्रंट लुक देख सकते हो, काफी अट्रैक्टिव लग रही है। इसके बाद अगर हम लोग साइड लुक की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी आपको ग्लॉसी पेंट स्कीम में देखने को मिलती है, रेड एंड व्हाइट कलर का कॉम्बिनेशन। और साइड से भी ये स्कूटर काफी ज्यादा प्रीमियम लग रही है अगर हम लोग लुक्स एंड डिजाइन की बात करें। सीट आप यहाँ पे देखेंगे तो काफी चौड़ा और लंबा सीट देखने को मिलती है। ब्राउन कलर का सीट दिया गया है जो कि इस कलर स्कीम के साथ काफी अच्छा मैच कर रही है। पीछे के साइड में आपको एक मेटलिक ग्रैब रेल देखने को मिलती है और साइड में आपको एक्सेस 125 का लोगो देखने को मिल जाएगा। और क्योंकि ये जो कलर स्कीम है ये टॉप एंड मॉडल में आपको देखने को मिलेगा, तो राइट कनेक्ट एडिशन यहाँ पे दिया गया है। साथ ही आपको यहाँ पे सुजुकी का एसीपी टेक्नोलॉजी के साथ इसका इंजन देखने को मिल जाएगी। और साइड में आप देख सकते हो जो एग्जॉस्ट सिस्टम दिया गया है यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश का कवर देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे रियर लुक की अगर बात करें तो टेल लैंप और इंडिकेटर्स दोनों ही आपको हेलोजन में देखने को मिलेगा। साथ ही आपको जो है फ्यूल फिलिंग के लिए एक्सटर्नल फ्यूल लिड भी देखने को मिल जाएगी। साथ ही आपको नंबर प्लेट के लिए लाइट दी गई है और रिफ्लेक्टर्स भी देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल आप इसका साइड और बैक का डिजाइन देख सकते हो, काफी अच्छा खासा अट्रैक्टिव डिजाइन बनाया गया है और इस न्यू कलर स्कीम के साथ और भी अच्छा दिख रहा है ये स्कूटर। इसके अलावा देख सकते हो आपको हुक भी देखने को मिलती है, सीट के नीचे भी आपको हुक दिया गया है, तो सामान वगैरह आप जो है इजीली कैरी कर पाओगे स्कूटर में। अब इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे कोई चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलती है। वही 124 सीसी का 4 स्ट्रोक एयर कूल्ड इंजन देखने को मिलती है, जो कि एक एफआई इंजन है। और ये जो इंजन है इसका मैक्सिमम पावर है 8.7 पीएस का और मैक्सिमम टॉर्क है 10 न्यूटन मीटर का। बाकी आपको इस स्कूटर में जो एक किक स्टार्ट का ऑप्शन भी दिया गया है, तो ये एक अच्छी बात है। अभी बहुत सारे ब्रांड जो है किक स्टार्ट को जो है धीरे धीरे हटाना शुरू कर दिया है, लेकिन इस स्कूटर में आपको किक स्टार्ट देखने को मिल जाती है। तो performance आपको वही सेम देखने को मिलेगा जो पहले आपको देखने को मिलती थी, यहाँ पे कोई भी चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलता है। बाकी सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आपको डुअल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन फ्रंट में देखने को मिलती है और रियर में आपको स्विंग आर्म सिंगल सस्पेंशन देखने को मिल जाती है। और ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलती है और आगे का व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो स्कूटर है ये टॉप एंड वेरिएंट पर बेस्ड है, इसलिए आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन देखने को मिल जाती है। टायर साइज की बात करें तो फ्रंट में आपको जो है 12 इंचेस के टायर्स देखने को मिलती है और रियर में आपको 10 इंचेस के टायर्स देखने को मिल जाएगी। साथ ही इसमें आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी देखने को मिलती है, जो कि turn by turn navigation, phone and SMS alert, Bluetooth connectivity जैसे कुछ फीचर्स सपोर्ट करने वाली है। साथ ही व्हीकल रिलेटेड काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन जैसे real time mileage, odometer, trip meter, speedometer, fuel gauge जैसे सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देखने को मिल जाएगी। साथ ही आपको इसमें यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिलती है, जिसके मदद से आप अपने मोबाइल फोन को चार्ज कर पाएंगे। तो यही था ऑल न्यू Suzuki Access 125, जो कि आपको न्यू सोनोमा रेड और व्हाइट कलर में देखने को मिल जाती है। और जो भी फीचर्स एंड specifications था इस स्कूटर का मैंने सब आपको बता दिया। वैसे आपको इस स्कूटर का न्यू कलर ऑप्शन कैसा लगा कमेंट पे जरूर बताइए, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं इस किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.